जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक शानदार वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम पर्यावरण प्रदूषण समस्या और समाधान पर निबंध पढ़ने वाले हैं। और दोस्तों मैं बता दूं, साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि किस तरह जो है आप इन्हें लिखेंगे और कितना लिखेंगे, ताकि आपका जो है टाइम भी बच जाए और आपका जो नंबर है वो भी क्या हो आपको प्राप्त हो सके, ठीक है। तो आप लोग जो है शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, ठीक है। तो देखिए कि कोई भी अगर निबंध हम लिखते हैं तो उसमें एक बात आप लोग ध्यान रखिएगा कि आपको जो है ये पहले हेडिंग डाल देना होगा कि प्रमुख विचार बिंदु। इससे होगा क्या कि आपका जो एग्जामिनर हो, होता है सबसे पहले आप वही वो जो है यही देखता है कि आप जो है कौन कौन से बिंदु हैं जिनको आप आगे लिखने वाले हैं। वहाँ से क्या करता है वो आकलन कर लेता है कि आप जो है क्या क्या लिखेंगे और उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको नंबर भी प्राप्त होता है। तो आप लोग जो है इसे जरूर लिख लीजिएगा। तो इसमें देख सकते हैं हमारा पहला पॉइंट है, कह सकते हैं प्रस्तावना, दूसरा हमारा है प्रदूषण के प्रकार, तीसरा हमारा है प्रदूषण की समस्या का समाधान और चौथा हमारा है उपसंहार, ठीक है। अब हम इन चारों के बारे में यहाँ पर लिखेंगे और आपको बताएंगे कि आपको जो है कितना लिखना होगा। और आपको आपके लिए देख सकते हैं बहुत ही सरल सरल शब्दों का प्रयोग करके लाया हूँ ताकि आप लोग एक बार इनका जो है समझ लें और आप जो है बोर्ड की कॉपी में इन्हें क्या कर पाएँ, लिख लें, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हमारा हेडिंग होगा प्रस्तावना। देखिए प्रस्तावना का मतलब समझिए, प्रस्तावना का मतलब होता है कि जैसे यहाँ पर है पर्यावरण तो उसके संबंधित क्या करना, लिखना। प्रस्तावना का ही मतलब होता है कोई भी टॉपिक है उससे संबंधित लिखना, ठीक है। तो देखिए हम लिखेंगे क्या, जीवन को सुचारू रूप से चलाने के लिए संतुलित वातावरण की आवश्यकता होती है। संतुलित वातावरण में प्रत्येक घटक एक निश्चित मात्रा में उपस्थित रहता है। कभी-कभी वातावरण जो है वातावरण में यह संतुलन बिगड़ जाता है, परिणामतः वातावरण प्रदूषित हो जाता है। यानी हमारा निबंध है पर्यावरण प्रदूषण के बारे में, तो आप जो है प्रस्तावना में जो है यही लिख देंगे और जो है आपको कोई ऐड करने की जरूरत नहीं, जैसा मैंने आपको यहाँ बताया आप जो है इसी प्रकार क्या करेंगे, लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए हमारा दूसरा हेडिंग है कि प्रदूषण के प्रकार। देखिए टाइप्स ऑफ पॉल्यूशन। तो देखिए इसमें जो हमारा पहला है कि आज के वातावरण में प्रदूषण निम्न रूपों में दिखाई देता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मैं आपको तीन इंपॉर्टेंट बताऊंगा और आप लोग जानते भी होंगे वो हमारे तीन कौन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला जो है हमारा वायु प्रदूषण, यानी वायुमंडल में अनेक प्रकार की गैसें एक विशेष अनुपात में पाई जाती हैं। जब जीवधारियों के द्वारा की गई क्रियाओं के कारण वायुमंडल दूषित हो जाता है तो इसे वायु प्रदूषण कहते हैं। तो आप लोग समझिए कि वायु प्रदूषण हमारा क्या है कि हम ही जो है वायुमंडल में भाई गैसें जो हमारी एक विशेष अनुपात में पाई जाती हैं और जब जीवधारी मतलब जीवधारी मतलब हम मनुष्य के द्वारा की गई क्रियाओं के कारण, जैसे आप लोग देखते हो चिमनियों से धुआं निकल रहा है, कल कारखाना जो हमारे बड़े बड़े उद्योग से वहाँ से धुएं निकल, उसके कारण क्या हो रहा है, हमारा वायुमंडल क्या हो रहा है, दूषित हो रहा है। तो उसका जो है जिम्मेदार हम ही लोग हैं, तो वही क्या है हमारा वायु प्रदूषण है। आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है।
अब देखिए उसका बाद हमारा जो है सेकेंड पॉइंट है जल प्रदूषण, यानी जो जल प्रदूषण मतलब पानी जो होता है, यानी जल में अनेक प्रकार के खनिज तत्व, कार्बनिक अकार्बनिक पदार्थ तथा गैसें रहती हैं। यदि जल में इन पदार्थों की मात्रा असंतुलित हो जाता है तो जल प्रदूषित होकर हानिकारक हो जाता है। आज हम नदियों में कचरा, मलमूत्र प्रवाहित करते हैं, जिससे यह क्या हो रहा है, प्रदूषित होती जा रही है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमें जल प्रदूषण में क्या लिखना होगा, और बहुत ही सिंपल है। आप लोग देखिए, समझिएगा, रटिएगा मत, समझेंगे तो आप जो है अपने शब्दों में इसे लिख पाएंगे। और क्योंकि आप लोग जानते भी होंगे बोर्ड का प्रेशर होता है, प्रेशर के समय वही चीज़ काम आता है जो आप लोग समझते हैं। और आप लोग अगर इसे समझ जाएंगे तो आप बोर्ड की कॉपी में इसे बहुत ही आसान तरीके से लिख पाएंगे। चलिए हम तीसरे टाइप को देखते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं जो हमारा तीसरा है वो हमारा क्या है, ध्वनि प्रदूषण। लेकिन उससे पहले मैं आप सबसे एक चाहूँगा कि प्लीज़ रिक्वेस्ट चाहूँगा कि आप लोग जो है इसका हमें कमेंट बॉक्स में अभी उत्तर बताएं, यानी स्कंदगुप्त नाटक के लेखक कौन है, यानी जयशंकर प्रसाद जी हैं कि नगेंद्र दास हैं। देख सकते हैं कि यह जो हमारे बोर्ड पेपर में कितने सालों से आ रहा है और इस बार भी आने की जो है हंड्रेड परसेंट चांसेस है। तो आप लोग हमें कमेंट में जरूर बताएगा। देखिए मैं इसलिए देता हूँ ताकि आप सबका जो है दस नंबर क्या हो सके कंप्लीट होता रहे। तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो देखिए हम ध्वनि प्रदूषण में क्या लिखेंगे कि ध्वनि प्रदूषण आज की एक नई समस्या है, इसे वैज्ञानिक प्रगति ने पैदा किया है। यानी कह सकते हैं सही बात कि आज की है क्या एक नई समस्या है, जैसे मोटर कार, जेट विमान, कारखानों के सायरन, मशीनें और लाउड स्पीकर आदि ध्वनि प्रदूषण ध्वनि के संतुलन को बिगाड़कर ध्वनि प्रदूषण उत्पन्न कर रहे हैं। इससे अनेक प्रकार की बीमारियां पैदा हो रही हैं। आप लोग देख सकते हैं कि हमारा ध्वनि प्रदूषण में हमें क्या लिखना होगा और बहुत ही सिंपल है, आप अपने शब्दों में अपने शब्दों में भी क्या कर सकते हैं, लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद चलिए अब हमारा देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट है कि भाई समस्या है तो उसका समाधान। तो देखिए प्रदूषण को रोकने के लिए व्यक्तिगत और सरकारी दोनों ही स्तरों पर पूरे प्रयास आवश्यक है। जल प्रदूषण के निवारण के लिए उचित नालियों की व्यवस्था होनी चाहिए। उद्योगों के कारण उत्पन्न होने वाले प्रदूषण को रोकना होगा। धुएं तथा अन्य प्रदूषण के समुचित ढंग से निष्कासन और उनको व्यवस्था का भी दायित्व लेना होगा। वनों की अनियंत्रित कटाई के लिए एक कठोर नियम लागू करना होगा। तो आप लोग देख सकते हैं समाधान में क्या होगा, पानी के लिए उचित नालियों की व्यवस्था होनी चाहिए। जो हमारे पेड़ पौधे हैं उनकी अनियमित जो कटाई हो रही है उस, उस पर क्या होनी चाहिए, रोक होनी चाहिए। और जो हमारे चिमनियों से जो है धुआं निकल रहे हैं उनके लिए भी क्या होनी चाहिए, समुचित ढंग से क्या हो सकता निष्कासित, उनकी भी क्या होना चाहिए, व्यवस्था होनी चाहिए। और दोस्तों ये सभी जो है समाधान व्यक्तिगत नहीं हो सकता, इसके लिए हमें जो है स्वयं और सरकार को जो है मिलकर काम करना होगा, तभी जो है हमारा यह समस्या क्या हो पाएगा, समाधान हो पाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमें समाधान में क्या लिखना होगा, और बहुत ही सिंपल लैंग्वेज के साथ बहुत ही साधारण तरीके से हमने लिखा है ताकि आप लोग समझ पाए, ठीक है। उसके बाद देखिए उपसंहार। उपसंहार का मतलब क्या होता है, उपसंहार का मतलब होता है कि अब हम ये जो हमारा परिणाम हुआ है उसके बारे में अब किस प्रकार हम सुधार कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए होता क्या है कि पर्यावरण के प्रति जागरूकता से ही हम इस भविष्य में और भविष्य में और अधिक अच्छा एवं स्वस्थ जीवन जी सकेंगे और आने वाली पीढ़ी को प्रदूषण के अभिशाप से मुक्ति दिला सकेंगे। अतः सरकार के साथ साथ हम सभी का भी यह क्या है, पावन कर्तव्य होना चाहिए। यानी जो है पर्यावरण प्रति क्या होना चाहिए, पहले हमें जागरूक होना होगा, ठीक है। और उसी के साथ जो है भविष्य और आने वाली जो है पीढ़ी को भी क्या कर सकते हैं, आने वाली पीढ़ी को भी इस अभिश्राप से क्या कर सकते हैं, मुक्ति दिला सकते हैं। अतः जो है हमें सरकार के साथ साथ हमको भी यह जो है पावन कर्तव्य का पालन करना होगा। तो दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही यार सिंपल तरीके से मैंने लिखा है ताकि आप लोग को समझा सकूं और आपका जो नंबर है वो क्या करा सकूं, कंप्लीट करा सकूं। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट बात, आपको जो किसी भी सब्जेक्ट से संबंधित कोई भी अगर वीडियो चाहे तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अच्छा लगा तो यार एक कमेंट तो ज़रूर करिएगा, क्योंकि इतना मेहनत करके आप सबके लिए आया हूँ तो कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है। चलिए, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।